हाय, मैंने बनाए सिके हुए चने के बेसन के लड्डू। जो मैंने इसके लिए 500 ग्राम चना लिया और इसको दरदरा अच्छे मिक्सी में पीस लिया। थोड़ा मोटा ही रखना है। पीसने के बाद मैंने इसके में 400 ग्राम शुगर ली, उसमें आठ नौ इलायची साथ में ही पीस लिया छील के, इसको बिल्कुल बारीक पीस लिया शक्कर को। अब ये जो चने पीसे हुए हैं ना, इसको थोड़ा पाँच दो मिनट के लिए ऐसे ही गैस ऑन करके मीडियम आंच में इसको सेक लो, इसका मॉइस्चर निकल जाए। और फिर इसमें इसके लिए मैंने 400 ग्राम देसी घी लिया। अब देसी घी को इसमें ये थोड़ा थोड़ा करके डाल के और इसको दो दो मिनट तक अच्छे से भून लेते हैं। वैसे भी बेसन तो सिका, ये चने तो सिके हुए रहते हैं तो ज़्यादा नहीं भूनना, पाँच या दस मिनट में हो जाता है। ये दो एक मिनट इसको अच्छे से इसमें चलाइए, दो पाँच मिनट, और अच्छे से चम्मच की सहायता से इसको एकदम एक एक जैसा कर लो, गठाने ना रहे इसमें, घी की सारा घी एकदम मिक्स हो जाए इसमें। अच्छे से सारे घी को आंच एकदम मीडियम ही रखना है, नहीं तो जल जाएगा। फिर इसमें ये जब हो जाए दो पाँच सारा मिक्स हो जाएगी तो इसमें दो छोटे छोटे चम्मच जितना दूध का छींटा लगा दो। इससे क्या है कि थोड़ा मतलब दाना आ जाएगा, दानेदार लड्डू बनेंगे। और फिर इसको दो मिनट के लिए फिर से इसको दूध को सुखा दो, सेक लो तो सारा दूध सूख जाए, नहीं तो बेसन के लड्डू ख़राब हो जाएंगे। ये सिक जाए तो अब इसको ठंडा होने दीजिए पाँच दस मिनट के लिए। ठंडा करने के बाद बेसन में शुगर जो पिसी हुई शुगर रखी थी उसको ऐड कर देते हैं और अच्छे से शुगर और इसको मिक्स कर लो, सबको एक साथ मिक्स करके। और अपन को लगे कि मतलब हाथ में बना के लड्डू चेक कर लेंगे कि बन रहा है कि नहीं। अगर नहीं बन रहा है तो थोड़ा सा घी और ऐड कर सकते हैं, दो चार चम्मच। जब अच्छे से इसको मिक्स हो जाए, शक्कर और ये दोनों अच्छे से मिक्स हो जाए तो दोनों हाथ हाथ से अच्छे छोटे छोटे लड्डू बना के पता चल जाएगा कि हाँ बन जाएगा। नहीं तो थोड़ा बहुत घी ऐड कर लेते, नहीं बने तो। ऐसे करके छोटे छोटे लड्डू तैयार कर लेते हैं। ये कम से कम महीने भर तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अपने बच्चे वगैरह बाहर रह रहे हो तो उनको बना के दो, आराम से महीने भर तक चलते हैं। और छोटे छोटे हाथों से बना के रेडी कर लेते हैं। और ये सारे मैंने बना के रेडी कर लिए। बहुत ही अच्छे बन के तैयार हुए हैं। सॉफ्ट दानेदार लड्डू एकदम एकदम से मुँह में जाते ही घुल जाता है और बहुत ही अच्छे लगते हैं। बहुत ही अच्छे लड्डू हैं। Thanks.